जी नमस्कार, Creatorssuper30 में आपका स्वागत है। अब हम लोग सीक्वेंस सीरीज का थ्योरी समाप्त कर लिए हैं। अब हम लोग आईआईटी एडवांस में जो क्वेश्चन पूछा है उसको इजी ढंग से आपको हम बताएंगे कैसे आप इसको सोच को अच्छा से कर सकते हैं। तो यहाँ पर पार्ट 12 में यह आईआईटी के एडवांस में क्वेश्चन पूछा था, इवेल्युएट करना है किसको, sum of the n terms of the series. यह एन तक गया है उस सीरीज को आपको बताना है। क्वेश्चन देखो यहाँ आठ बटे पाँच है, आठ बटे सोलह बटे क्या है, अगला चौबीस बटे तीन सौ पच्चीस। बोलो यस सर। अगर इस सीरीज को तुम देखोगे तो यह कहोगे कि सर आठ का मल्टीपल है। किसका मल्टीपल है? तो यहां पर तो आठ आर तो लिख दोगे, आठ एट आर, बोलो यस सर। यहां पर देखोगे जो पांच बना है, क्या बना है, यह आर स्क्वायर को चार से गुना करके एक, आर का वैल्यू वन लोगे, आर का वैल्यू क्या लोगे, तो यहां पर चार एक पांच, आर का वैल्यू टू लोगे तो दो का स्क्वायर क्या हो गया चार, चार चौको बोलो, और लेकिन हमको पैंसठ लाना है, क्या लाना है, तो यहां पर थोड़ा सा और सोचना पड़ेगा ना, और सोचना पड़ेगा। तो यहां हम फोर लिख देते हैं, क्या लिख देते हैं, बोलो जैसा ना। तो दो के पावर चार करेंगे तो सोलह हो जाएगा, और सोलह चौको चौसठ एक पैंसठ, तीन के पावर तीन के चार करेंगे इक्यासी हो जाएगा, इक्यासी को चार से गुना करेंगे तीन सौ चौबीस, और एक जोड़ देंगे तीन सौ पच्चीस। यह लूप आपको मिल गया कि आर की वैल्यू वन अप टू, लेकिन इससे आपका क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा, क्योंकि ये आईआईटी जब क्वेश्चन पूछता है तो प्लूत तो जरूर लगाता है, समझ रहे हैं। अगर हम दो कॉमन ले लें, बाहर निकाल लें, तो यहां पर समेशन, यहां फोर आर बटे फोर आर के पावर फोर प्लस वन।
अब इसको फैक्टर करना होगा। क्या करना होगा? क्या करना होगा? तो ये दो भाग में टूटेगा। कितने भाग में टूटेगा? तो इसका फैक्टर सबसे बड़ा टफ है और इसीलिए आईआईटी में पूछा था। लेकिन चूंकि हमारे साथ तुम अगर रहोगे तो दुनिया का हर एक फैक्टर को मैं इजी कर देता हूं। क्या कर देता हूं? एक छोटा सा लो तुम लो example, two R square minus two R plus one और यहां पर two A square two R plus one कर, ठीक है। इसको गुना करोगे तो क्या मिलेगा जल्दी बताओ? फोर आर फोर, बोलो ना, यहां चार आर क्यू और टू आर स्क्वायर मिलेगा। इससे करेगा तो हो जाएगा माइनस चार आर क्यू और यहां minus four R square minus two R minus, और इससे करेगा तो यहां पर हो जाएगा two R square two R और फिर प्लस टू आर और प्लस वन। बोलो यस या नो? देखो आपस में ये वाला ये वाला कट मारा, ये दोनों जुट के इससे मरा, आ ये दोनों डायरेक्ट मर गया, यानी फैक्टर आ गया, फैक्टर यानी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, क्वेश्चन सॉल्व। यानी यहां पर इसी चीज को आप लिख सकते हो समेशन आर का value one up to N, two बाहर निकाल लिया था टू, यानी यहां पर फोर आर बटे फोर आर के पावर फोर प्लस वन को फैक्टर फॉर्म में लिख सकते हैं टू समेशन आर का value one up to N, यहां वन बटे two R square two R plus one minus one और यहां पर two R square plus two R plus one. यह लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? और क्वेश्चन बिल्कुल आसान हो गया। क्वेश्चन बिल्कुल क्या हो गया? इस टाइप में एक शुरू वाला बचता है, एक क्या बचता है? लास्ट वाला। क्या क्या बचता है जल्दी बताओ। यानी यहां तो ये टू का टू रहेगा ही, टू का टू, शुरू वाला आर का वैल्यू वन लेंगे तो दो से दो कट जाएगा तो एक बचेगा, क्या बचेगा यहां एक। लास्ट वाला एन के टर्म में लिखा जाएगा, क्या के टर्म में लिखा जाएगा? यानी वन बाई यहां पर two N square two N plus one. अब ये टू टाइम्स तो है ही, यहां इसको हल करोगे तो two N square two N plus one minus one by two N square plus two N plus one. अब बताओ वन से वन क्या हो गया?
अब यहां पर दो दूना चार एन स्क्वायर और चार चार एन बटे two n square two n plus one. अगर यही क्वेश्चन आईआईटी एडवांस में पूछा था, आईआईटी एडवांस में, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि सर लॉजिकली मास्टर हैं। अगर ये जिसको लूप नहीं समझ में आएगा, लूप समझ में अब बोलना, उसका भी उपाय है, उसका भी। यहां पर पहले तो दो कॉमन ले लिए, दो का ले लिए, दो, यानी एक माइनस एक बटे हम पांच लिखेंगे, बोलो यस या नो। तो दो कॉमन ले लेंगे तो चार बटे पांच है, चार बटे, यहां बताओ चार बटे पांच है कि नहीं है। यहां दो कॉमन ले लिया तो आठ है, क्या है, यानी आठ है। इसका मतलब यह हुआ कि एक बटे पांच एक बटे तेरह तब ना आठ आएगा। अरे पांच में आठ जोड़ेंगे तब ना तेरह होगा, बोलो ना यार। अगला वाला डेटा तो एक बटे तेरह रहेगा ही, चूंकि आपस में कट मरना है। और यहां दो कॉमन लेने से बारह हो जाता है, क्या हो जाता है, और तेरह बारह कितना होता है, पच्चीस, क्या होता है, यानी अगला डेटा क्या लिखोगे, बोलो यस या नो, पच्चीस। अब पच्चीस में तेरह से गुना करो तीन सौ पच्चीस होता है कि नहीं होता है, अब बोलना भाई, होता है कि नहीं होता। अगला डेटा एक बटे पच्चीस तो जरूर लिखोगे, एक बटे पच्चीस। आइए चौबीस के बाद अगला जो डेटा होगा, अगला जो डेटा बत्तीस होगा, यानी सोलह, और पच्चीस में सोलह जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, इकतालीस। क्या हो जाएगा, हम दूसरे मेथड से भी सिखाने का इकतालीस हो गया, बोलो या नो। अब तो ये आपस में कट मरेगा ही, तो बात सही है, बोलो। अब विद्यार्थी को आना चाहिए कि पहला डेटा पांच है, फिर तेरह है, तेरह के बाद पच्चीस है और पच्चीस के बाद इकतालीस है। अगर सर इसका टीएन हमको बता दीजिए, क्या बता दीजिए, तो यहां फैक्टर करने की लफड़ा नहीं होगा। और टीएन निकालने के हम सहज तरीका बताए थे, याद करो कि इसका डिफरेंस निकालते हैं तो आठ, यहां पर क्या हो रहा है बारह, यहां क्या हो रहा है सोलह। समझदार हो, अरे बोलना, तो यहां समझदार हो तो यहां चार चार का आया कि नहीं आया, यानी हम बताए थे why not, यानी पांच एन माइनस वन इंटू आठ, अगला हो जाएगा n minus one n minus two into four by two. अगला तो चार चार करेंगे तो जीरो हो जाएगा। और तुमको यहां पर जो लिखे हैं हम टी एन बराबर, यह जो लास्ट वाला लिखे two n square plus two n plus one, ये आएगा। ये गौर से देखते रहो। पहला टर्म क्या आया पांच, यहां एट एन माइनस एट, ये दो बार में काट देगा, दो बार में, तो two n square plus six n और दो दूनी चार, दो दूना, बोलो टू एन स्क्वायर है कि नहीं है, बोलो। यहां पर एट एन है और ये वाला सिक्स एन है, तो आठ में से सिक्स एन गया तो टू एन आया कि नहीं आया। और यहाँ पांच चार नौ, पांच चार नौ में से आठ गया तो वन आया कि नहीं आया, बोलो। अब कोई कहेगा सर हमारा ये फैक्टर भी लिखना सिखा दीजिए, तो देखो पहला एक था, पहला क्या था, एक के बाद क्या हुआ पांच, बोलो यस नो, कर रहे हैं कि नहीं आया, तो दोनों ढंग से आया कि नहीं आया। यानी आपको कैसे आईआईटी में प्रश्न पूछेगा और आपसे क्यों नहीं आएगा, या आप देखिए इस प्रश्न को गौर से देखिए, एक बटे दो को एक माइनस एक बटे दो लिख सकते हैं, आई तीन बटे चार को क्या लिख सकते हैं, एक माइनस एक बटे चार लिख सकते हैं। अगला वाला प्रश्न को क्या लिख सकते हैं, एक माइनस आठ लिख सकते हैं, एक बटे आठ। अगला वाले को क्या लिख सकते हैं, एक एक बटे सोलह लिख सकते हैं, so on dot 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 लिखेंगे, बोलो ना। अगर ये एन टाइम्स जुड़ा है तो यहां पर एन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, अब ये माइनस कॉमन ले लेंगे, क्या ले लेंगे, तो यहाँ हाफ के पावर वन हो जाएगा, हाफ के पावर टू हो जाएगा, और हाफ के पावर थ्री हो जाएगा, बोलना यार, यहाँ हाफ के पावर फोर हो जाएगा, बोलो भाई, ये डॉट डॉट डॉट, यहाँ हाफ के पावर लास्ट में एन बचेगा, क्या बचेगा, लेकिन जनरेटिंग होना चाहिए, क्या होना चाहिए, तो हाफ के पावर जीरो नहीं है, हाफ के पावर, तो यहाँ एन का एन होगा, यहाँ हाफ के पावर जीरो जोड़ेंगे, हाफ के पावर जीरो, बोलो यस या नो, किसके पावर जीरो जोड़ेंगे, तो हाफ के पावर जीरो जोड़ेंगे तो यहाँ हाफ के पावर एन, बोलो यस या नो, और जोड़िएगा तो घटाना भी तो पड़ेगा ना जी। और यह जनरेटिंग फंक्शन हो गया, कौन सा फंक्शन हो गया, तो इसमें सर बताए थे कि हाफ के पावर एन प्लस वन हो जाएगा, n plus minus one minus half minus one, half minus, बोलो यही फॉर्मूला बताए थे, याद है या नहीं है, बताए थे, ए के पावर जीरो, ए के पावर वन, ए के power two, dot dot dot, a के पावर, ए के power n plus one minus one बटे ए माइनस, बोलो बताया गया था नहीं बताया गया था। और ये माइनस माइनस आगे चल के क्या हो जाएगा जल्दी बताओ, प्लस क्या हो जाएगा, अब यहां पर देखो ये हाफ माइनस वन है, हाफ माइनस, हाफ माइनस, तो हाफ माइनस वन है तो ये क्या हो जाएगा, एक बटे दो माइनस एक, तो एक में से दो गया तो माइनस वन हो गया, तो माइनस माइनस ही कट जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, बोलो यार बोलो। अभी दो चला जाएगा ऊपर, दो चला जाएगा, बोलो हाँ चाहे ना, जाएगा जाए ऊपर, आ ये भी दो से गुना करेगा, ये भी दो से, तो ये माइनस दो हो जाएगा, ये प्लस वन हो जाएगा, बोलो यस या नो, आंसर आएगा कि नहीं आएगा। तो अगर अब हम लोग का जो सीक्वेंस सीरीज का क्वेश्चन बैंक से हम लोग करेंगे और आईआईटी का सोल्यूशन करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहे।